दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Newsmanthan के साथ मैं उर्मिलेश। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में राहुल गांधी ने भाषण क्या दिया। अपने देश में ह्वाट्सएप युनिवर्सिटी पर कैम्ब्रिज युनिवर्सिटी की उस स्पीच को लेकर एक बाखेड़ा मचा दिया गया है। बाखेड़ा यह मचाया गया है कि अब ह्वाट्सएप युनिवर्सिटी पर तरह-तरह की खबरें चल रही हैं कि किस तरह कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में राहुल गांधी ने देश विरोधी टिप्पणियां की हैं, सरकार पर जो उन्होंने कुछ बोला है वो दरअसल देश के खिलाफ है। यही नहीं, ये कह दिया गया है कि उन्होंने चीन की प्रशंसा की, भारत की प्रशंसा नहीं की। ये भी कह दिया गया है कि उन्होंने ऐसी-ऐसी बातें कही हैं जिससे कि भारत की संस्कृति, भारत का समाज, भारत की राजनीति, भारत के राष्ट्रवाद की गरिमा कम हो जाती है। और दोस्तों, ये सिर्फ ह्वाट्सएप युनिवर्सिटी की बात नहीं है। इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के बड़े से लेकर छोटे नेता, हर कोई अखबारी बयान हो, टेलीविजन पर स्टेटमेंट हो, डिस्कशंस के दौरान चर्चा हो या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर कमेंट्स हो, सब जो है वो बारिश कर रहे हैं बयानों की, और सिर्फ और सिर्फ निशाना राहुल गांधी हैं। और आप, दोस्तों, आप जो हमारे कार्यक्रम देखते हैं, आप जानते भी हैं कि मैं राहुल गांधी का कोई ऐसा नहीं कि आंख मूंद कर प्रशंसा करता हूं, मैं उनकी आलोचना भी करता हूं और जमकर करता हूं। जिस तरह सरकार की आलोचना करता हूं, सरकार में बैठे लोगों की आलोचना करता हूं, सरकार में बैठे लोग कभी अगर बेहतर कुछ परफॉर्म करते हैं उसकी प्रशंसा भी करता हूं। तो आज जो मैं बात रखने जा रहा हूं राहुल गांधी की कैम्ब्रिज, कैम्ब्रिज स्पीच के बारे में, वो इसी पर्सपेक्टिव से देखा जाना चाहिए और समझा जाना चाहिए। क्या सबसे बड़ी बात तो यह है कि भारतीय जनता पार्टी के नेतागण, इसमें मंत्री से लेकर के और नीचे के कार्यकर्ता शामिल हैं, और ह्वाट्सएप युनिवर्सिटी पर इन्हीं की अनुगूंज सुनी जा रही है। जो ये कह रहे हैं लगभग वही बातें ह्वाट्सएप युनिवर्सिटी पर चल रही हैं। तो उनका कहना है कि भारत का कोई विपक्षी नेता विदेश की धरती पर जाकर अगर भारत की सरकार के बारे में कमेंट करता है, प्रधानमंत्री मोदी के बारे में कमेंट करता है, सरकार के बारे में कमेंट करता है, तो ये बहुत बड़ा अपराध है, बहुत बड़ा पाप है, क्योंकि वो देश की निंदा कर रहा होता है। एक महाशय हैं जो केंद्र में मंत्री हैं, उन्होंने तो ये कह दिया, मैं कोट करता हूं उनकी बात, वो कहते हैं कि वो प्रधानमंत्री मोदी को ही नहीं देश को गाली देते हैं। अब आप बताइए, उनका कहना है कि जो मोदी जी की आलोचना कर रहा है वो देश की निंदा कर रहा है।
तो ये तो भाई वो बात हो गई ना पुरानी इमरजेंसी वाली कि India in, Indira is India, India is Indira. भैया देश तो ऐसे नहीं है, देश में बहुत सारे लोग हैं और सरकार है, सरकार में बैठे लोग हैं, सरकार में बैठे लोगों की आलोचना जनता का अधिकार है, किसी का भी अधिकार है, विपक्ष के नेता का भी अधिकार है। लेकिन हम चर्चा पर और विवाद के जो मुद्दे हैं उन पर अपनी बात कहें, उसके पहले मैं संक्षेप में बता दूं कि राहुल गांधी ने कैम्ब्रिज में बोला क्या। दोस्तों, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में learning to listen in twenty twenty first century ये विषय था जो राहुल गांधी को दिया गया था बोलने को। इस पर उन्होंने अपनी बात समेटते हुए भारत को केंद्र में रखा और दुनिया में दुनिया में क्या हो रहा है उस पर भी उन्होंने चर्चा की। ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत की चर्चा की, उन्होंने अमेरिका की चर्चा की, उन्होंने चाइना की चर्चा की, वगैरह वगैरह। उन्होंने जो बातें उसमें कही हैं वो ये कही कि भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार से भारत में डेमोक्रेसी को खतरा, मैं पॉइंट वाइज बता रहा हूं, डेमोक्रेसी को खतरा है। उनके सहित यानी राहुल गांधी के सहित अनेक विपक्षी नेता खुफिया निगरानी के दायरे में रहते हैं। और पेगासस की उन्होंने चर्चा की कि कैसे उनके फोन में भी पेगासस का इस्तेमाल किया गया था, यानी पेगासस को डाला गया था ताकि उनकी हर बात कहीं रिकॉर्ड हो। अब दूसरा जो उन्होंने मुद्दा उठाया कि डेमोक्रेसी के लिए संसद की सुचारू रूप से एक प्रणाली होनी चाहिए चलने की, फ्री प्रेस होना चाहिए, स्वतंत्र न्यायपालिका होनी चाहिए, आज तीनों दबाव में है। तो इस तरह से भारतीय डेमोक्रेसी के बेसिक स्ट्रक्चर पर यह सरकार हमला कर रही है, ये राहुल गांधी का कहना है। एक बात उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण कही और उन्होंने कहा कि यह सही है कि प्रधानमंत्री मोदी की सरकार ने, केंद्र की सरकार ने महिलाओं के लिए कुछ काम किए हैं, सिलेंडर देना, गैस सिलेंडर, और बैंकों में खाते खुले हैं, ऐसी चीज़ों की मैं तारीफ करता हूं, लेकिन मैं ऐसी चीज़ों की तारीफ करके ही केवल कैसे तारीफ कर सकता हूं जब देश के बेसिक स्ट्रक्चर पर हमारी डेमोक्रेसी को ही ध्वस्त किया जा रहा है, तो सरकार द्वारा किए गए कुछ अच्छे कामों की प्रशंसा तक ही मैं कैसे सीमित रह जाऊं। अगर सरकार कुछ कर रही है ठीक है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वो देश को ही नष्ट कर डाले, हमारे संवैधानिक लोकतंत्र को ही वो नष्ट कर डाले। उनके कहने का लब, लबो लुबाब ये था। अब उन्होंने कहा कि फेडरलिज्म जो है अंडर अटैक है। उनका कहना है कि भारत के बारे में ये धारणा हमारी संविधान सभा में संविधान के निर्माताओं ने तय किया था और वो हमारे संविधान में भी है कि ये एक फेडरल स्ट्रक्चर हमारे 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 मुल्क का है, हमारी संरचना जो सत्ता की है उसका फेडरल स्ट्रक्चर है। और इसके बारे में उन्होंने कहा कि आज राज्यों पर बहुत बड़ा संकट है। केंद्र और राज्यों में जो काम विमर्श के जरिए, आपस में बातचीत के जरिए, आपस में समझौते या सहमति के जरिए होना चाहिए, वो सीधे केंद्र द्वारा थोपा जा रहा है। ये बातें उन्होंने कही। अब इस पर माइनॉरिटीज़ के बारे में उन्होंने कहा कि माइनॉरिटीज़ पर हमला है, पूरे देश में आज स्थितियां हैं। उन्होंने आ, आ, तमाम आ, जिक्र किया, आ, हिंदू, आ, मुसलमान, ईसाई आ, और आ, सिख, मुस्लिम, सबके बारे में बात की और कहा कि भारत सबका है, भारत किसी एक का नहीं है। लेकिन मौजूदा सरकार ने आ, जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग हैं उनको सेकंड क्लास सिटीजन के रूप में कन्वर्ट कर दिया है या करने की कोशिश कर रही है। इस तरह की स्थितियां बन गई हैं समाज में। और संस्थाओं पर हमले के बारे में उन्होंने बहुत सारी बातें कही। अपनी भारत जोड़ो यात्रा का भी उन्होंने जिक्र किया और कहा कि कश्मीर की यात्रा के दौरान हमारे पास एक सज्जन आए और उन्होंने कहा कि देखिए आपको देखने के लिए बहुत सारे लोग आए हैं, वे आपकी बात सुनना चाहते हैं। ये दरअसल लर्निंग टू लिसन का जो ये उनका भाषण था विषय पर, उस उस कॉन्टेक्स्ट में वो कह रहे थे कि आपको सुनने के लिए लोग आए हैं और इसलिए आप पर कोई खतरा नहीं है, इस तरह की बात। और फिर उन्होंने कहा कि और कुछ मिलिटेंट्स भी इस तरह के जो लोग थे, मिलिटेंट मिलिटेंट एलिमेंट्स, मिलिटेंसी से जिनका जुड़ाव रहा होगा, ऐसे लोग भी उसमें आए थे। और ये बातें कही गई कि उन्होंने मुझे सुनने का उनका इरादा था, वो जानते थे कि मैं हिंसक भावना से नहीं आया हूँ, मैं यानी उनको उनको क्षति पहुंचाने नहीं आया हूं, उनको भी सुनने आया हूं, उनसे डायलॉग करने आया। तो उन्होंने मुझ पर कोई इस तरह का इरादा उनका नहीं था मुझे क्षति पहुंचाने का। इस तरह की बातें उन्होंने कही। अब जो अटैक जो सरकार की तरफ से है और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से है, वो ये कह रहे हैं कि भाई पहला जो सबसे बड़ा है कि राहुल गांधी को विदेश की धरती पर जाकर भारत की सरकार पर कुछ भी कहने का अधिकार नहीं है, निंदा करने का अधिकार नहीं है, आलोचना करने का अधिकार नहीं है। वो ये कह रहे हैं कि डेमोक्रेसी खत्म की जा रही है, ये देश का अपमान है और देश का अपमान ये देश नहीं सहेगा। अभी वो चुनाव में हारे हैं नॉर्थ ईस्ट में, उनको बोलने का क्या हक है। मेरा कहना है कि डेमोक्रेसी का अगर चश्मा अगर आप उतार देंगे अपनी आंखों से, तभी आप ऐसी बात कहेंगे। कोई पॉलिटिकल पार्टी दसियों चुनाव हार जाए फिर भी वो अपनी बात कहने के लिए आजाद है, चाहे वो मंत्रीगण हों, अनुराग ठाकुर जी हों, गिरिराज सिंह जी हों, या जितने और मंत्री हैं, या हिमंता बिस्वा शर्मा जी हों जो असम के मुख्यमंत्री हैं, वो ये कह रहे हैं कि विदेश में जाकर के कैसे उन्होंने ऐसी बातें कही हैं हमारे प्रिय प्रधानमंत्री के बारे में, सरकार के बारे में, और आलोचना की है कि डेमोक्रेसी खत्म की जा रही है। भाई ये बात तो आप पूछ, अगर राहुल गांधी से पूछ रहे हैं, पहली बात तो विदेश में जाकर या देश के किसी भी कोने में या ब्रह्मांड के किसी भी कोने में जाकर कोई कुछ भी कहे, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है। सिर्फ उन मुल्कों में नहीं बोल सकते, उन मुल्कों के खिलाफ जहां पर पूरी की पूरी तरह तानाशाही है, जहां बोलने की आज़ादी नहीं है। लेकिन जहां बोलने की आज़ादी है वहां कैसे कोई रोक सकता है किसी को? तो हमारे प्रधानमंत्री मोदी, हमारे प्रधानमंत्री मोदी तो विपक्ष पर इतनी आलोचना करते हैं विदेश जाकर, तब ये सत्ताधारी दल के लोग क्या कहेंगे कि प्रधानमंत्री जी ने ये ऐसा क्यों कहा, विपक्ष के नेताओं की उन्होंने निंदा क्यों की, उन्होंने ये क्यों कहा कि जितनी सरकारें अब तक रही हैं हमसे पहले उन्होंने भारत को नर्क बना रखा था या भारत में विकास नहीं हो रहा था, विकास तो अभी हो रहा है। मैं कुछ उदाहरण दे दूं दोस्तों। आदरणीय मोदी जी ने डेनमार्क में मई महीने में 2022 में, 2022 के मई महीने में कहा कि विपक्ष की उन्होंने भरपूर निंदा करते हुए कहा कि डिजिटल इंडिया का जो स्वप्न है उसके खिलाफ विपक्ष है, अभियान चला रहा है हमारे खिलाफ। आज भारत बड़ी डिजिटल पावर है, ये हमारी सरकार के कारण है। उन्होंने फिर 2015 के अप्रैल महीने में कनाडा के टोरंटो में कहा, टोरंटो में जिनको गंदगी करनी थी, सुनिए, जिनको गंदगी करनी थी गंदगी करके चले गए, अब हमें सत्ता में आकर सफाई करनी है, हम सफाई कर रहे हैं। ये अपनी सत्ता में आने के महज एक साल के अंदर उन्होंने ये बात कही। 2014 में सत्ता में आए थे और अप्रैल 2015 की ये बात है। तो दूसरी बात जो उन्होंने कही, अब इंडिया स्किल्ड इंडिया होगा, स्कैम इंडिया नहीं होगा। यानी इसके पहले इंडिया जो था स्कैम इंडिया था, अब स्किल इंडिया होगा। शंघाई में मई महीने के 2015, 2015 के मई महीने में उन्होंने कहा प्रवासी भारतीयों से बातचीत के समय कि पहले आप भारत के नाम पर शर्माते थे ये बताने में कि आप भारतीय हैं, अब आप भारत पर गर्व करते हैं, गर्व कर सकते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने फिर 2015 के मई महीने में ही सियोल में कहा, क्या कहा? पहले लोग सोचते थे कौन सा ऐसा कर्म कर दिया आपने पिछले जन्म में कि भारत में पैदा हो गए, लेकिन अब प्रवासी लोग भारत में आकर सेटल होना चाहते हैं। ये प्रधानमंत्री मोदी ने कहा। न केवल विपक्ष की आलोचना की बल्कि पहले की सत्ताधारी पार्टियों और सत्ता में रहे नेताओं की आलोचना की। न जाने क्या-क्या कहा। भारत को यह तक कहा कि पूर्व जन्म में लोग कहते थे कि अरे ऐसा क्यों हो गया है और हम कैसे यहां पैदा हो गए, इतनी बुरी स्थिति भारत की थी और आज वो सेटल हो रहे हैं। तो ये सारी चीजें और, और भी मैं अनेक उदाहरण दे सकता हूं, और ये कोई उदाहरण मैं अपने घर से लेकर नहीं आया हूं। ये इंडिया टुडे से लेकर के और जितने बड़े-बड़े अखबार, जितने बड़े-बड़े, अ, टेलीविजन चैनल, सब पर ये खबरें छपी हुई हैं। यहाँ तक कि कई खबरें एएनआई में भी हैं, कई खबरें पीटीआई में भी हैं, आप हर जगह देख सकते हैं। तो ये जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में राहुल गांधी की स्पीच है, एक तो माना जाना चाहिए कि भाई ये प्रतिष्ठा का विषय है कि कैम्ब्रिज जैसे विश्वविद्यालय ने भारत के एक विपक्षी नेता को बुलाकर भाषण देने के लिए आमंत्रित किया। हालाँकि मैं समझता हूँ कि राहुल गांधी के लिए आ, आ, ये कैम्ब्रिज अपना ही है। जैसे हम लोगों के लिए बहुत सारे विश्वविद्यालय हैं जिनमें हम लोग पढ़े हैं, वो अपने लगते हैं, क्योंकि राहुल गांधी तो कैम्ब्रिज में उन्होंने पढ़ाई की है, वह उनका आंगन है, उनका अपना घर है, एक तरह से वहाँ पढ़ाई की है, एक मोहब्बत है, एक इमोशन भी है। अभी राहुल गांधी को चार से छः के बीच में बहुत सारी और बैठकें करनी है, बहुत सारे और भाषण देने हैं। ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी उनको संबोधित करना है, जहाँ तक मेरी जानकारी है, और ये जानकारी न्यूज़ एजेंसियों पर भी है। इसके अलावा बहुत सारे लॉर्ड्स के साथ, बहुत सारे मेंबर्स जो हैं ऐसे वहाँ की पार्लियामेंट के, उनके साथ भी उनके विमर्श हैं। अब देखना है कि आगे वो और क्या बोलते हैं। अब जो जो अपने देश में जो ये ह्वाट्सएप युनिवर्सिटी है, कैम्ब्रिज युनिवर्सिटी बनाम ह्वाट्सएप युनिवर्सिटी का जो एक कशमकश चल रहा है, उसमें अब फोटो वोटो दिखाकर वो कह रहे हैं कि साहब आपने ये फोटो दिखाया, ये तो भट्टा परसौल का है, ये फोटो पार्लियामेंट के सामने का नहीं है। भाई ये ये कोई टेक्निकल हो सकता है, कोई चूकें हुई हों किसी फोटो को दिखाने में, लेकिन जो बेसिक कंटेंट राहुल गांधी का है वो डेमोक्रेसी को लेकर है, और वो ये है कि हमारी जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं वो खतरे में हैं, वो कमज़ोर की जा रही हैं। क्या कोई पार्टी, कोई सरकार, कोई सत्ताधारी दल अगर कुछ चुनाव जीत जाए तो क्या विपक्ष को ये कहने का अधिकार नहीं है? क्या विपक्ष को यह भी कहने का अधिकार नहीं है कि कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी के एक वरिष्ठ नेता, मंत्री तुल्य, जो वहां की एक कारपोरेशन है, बहुत बड़ी कारपोरेशन है वो, और डिटर्जेंट से लेकर के और साबुन बनाने वाला जो पूरा का पूरा उनका व्यापार है कर्नाटक सरकार का, जो बहुत मशहूर है, बहुत ही मशहूर है और बहुत प्रतिष्ठित है, उसके वो चेयरमैन हैं और उनका नाम है, माफ़ कीजिएगा अगर स्पेलिंग प्रोनाउंस करने में मुझे थोड़ी सी दिक्कत हो, क्योंकि एग्जैक्टली हिंदी में आ, क्या होगा प्रोनाउंसिएशन, के मदाल विरूपाक्षप्पा, ये जनाब जो हैं ये एमएलए हैं भारतीय जनता पार्टी के कर्नाटक में, और वहाँ की जो कारपोरेशन है आ, आ, कर्नाटक साबुन एवं डिटर्जेंट कारपोरेशन, उसके अध्यक्ष हैं। अब इनके घर से और इनके बेटे के घर से आठ करोड़ बारह लाख रुपए बरामद हुए हैं, और ये बरामदगी किसी और ने नहीं की है, लोकायुक्त के कार्यालय द्वारा जो पुलिस तैनात की गई छापे के लिए, उसने ये बरामद किया है। उनके जो बेटे हैं वो भी एक कर्नाटक राज्य के प्रशासनिक अधिकारी हैं, वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं, क्योंकि उनके यहाँ भी दस, छः करोड़ दस लाख रुपए मिले और चालीस लाख की रिश्वत लेते हुए वो पकड़े गए हैं, लेते हुए, याद रखिएगा। और बेटा बाप के दफ्तर से चालीस लाख रुपए ले, ले रहा था, ये लोकायुक्त कार्यालय की जो पुलिस है उसके जो पुलिस गई उसका कहना है। लेकिन अभी इनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए, इनकी सदस्यता को ख़त्म करने के लिए, इनकी गिरफ्तारी के लिए कर्नाटक में जो विपक्षी दल हैं वो धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन दे रहे हैं, लेकिन उनको पुलिस पकड़ करके संभवतः हिरासत में ले रही है वगैरह वगैरह। तो ये बात जब हम आपके सामने ये खबर पेश कर रहा हूँ, मैं अपनी ओर से नहीं कह रहा हूँ, तो अगर कोई सवाल उठाता है इस तरह की कि भाई सारे विपक्षी नेताओं पर ईडी छापे मारती है, सारे विपक्षी नेताओं पर आईटी छापे मारती है, सारे विपक्षी नेताओं को सीबीआई डराती है, लेकिन ये पता नहीं बाई चांस कहाँ से कर्नाटक में ये मामला आ गया, लोकायुक्त ने ऐसा कर दिया। तो ये पहली घटना है, मैं समझता हूँ हाल फिलहाल जब सत्ताधारी दल का एक कोई बड़ा नेता पकड़ा गया है, वो भी चुनाव से ऐन पहले, तो ये मतलब एक विस्फोटक स्थिति है भारतीय जनता पार्टी के लिए और उसको सफाई देना बहुत मुश्किल पड़ रहा है। नहीं तो अभी तक तो माना जा रहा था कि इस देश में जहां भी कोई ईमानदार व्यक्ति है वो भारतीय जनता पार्टी का है और जितने विपक्षी हैं सारे के सारे करप्ट हैं, सारे के सारे गड़बड़ हैं। तो अगर राहुल गांधी विपक्षी एक नेता के तौर पे इंडियन जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो हमारी संस्थाएं हैं, चाहे वो जांच करने वाली संस्थाएं हों, चाहे वो संवैधानिक संस्थाएं हों, चाहे प्रशासनिक संस्थाएं हों, अगर उनके मरते जाने या उनके कमज़ोर होते जाने का प्रश्न उठा रहे हैं कैम्ब्रिज की स्पीच में, तो मैं नहीं समझता कि इसमें कोई देशद्रोह की बात है, इसमें कोई देश के खिलाफ वो बोल रहे हैं। ये एक ऐसी सच्चाई है जिससे कैसे आंख मूंदा जा सकता है। असंख्य लोग जो गिरफ्तार करके यूएपीए की तरह के, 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 के तहत रखे गए हैं जेलों में, क्या वो वाकई आतंकवादी हैं? क्या वो जेएनयू के लड़के, क्या वो दिल्ली के लड़के, क्या वो दूसरे और हलकों के लड़के नौजवान, क्या वो यूएपीए के तहत गिरफ्तार करने लायक हैं? क्या स्टैन स्वामी चौरासी साल की उम्र में जो जेल के अंदर मर गए इलाज कराते समय, क्या वो आतंकवादी थे? किस तरह की बात है, लेकिन इस देश में हो रहा है। इन सवालों को उठाना किसी भी फोरम पर मैं नहीं समझता कि उसको किसी भी तरह से कहा जा सकता है कि ये देश के खिलाफ है। मैं तो कहता हूं ये देश के पक्ष में है। देश को बेहतर लोकतंत्र वापसी की एक शिद्दत के साथ उठाई जा रही है वो चीज, वो भावना व्यक्त की जा रही है, इसमें क्या गलत है? क्या इमरजेंसी में जनसंघ के लोगों ने बाद के दिनों में लोक नारायण जयप्रकाश नारायण के आंदोलन में वो शरीक हुए, बाद में जनता पार्टी में शामिल हुए, क्या उन्होंने उस समय की निरंकुशता की मुखालफत नहीं की थी, विरोध नहीं किया था? तो उस वक्त तो ठीक था, आज बुरा, आज बुरी बात है। मुझे लगता है कि इस बहस को आ, एक नए सिरे से देखा जाना चाहिए, नए ढंग से देखा जाना चाहिए। ये कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय बनाम ह्वाट्सएप युनिवर्सिटी की बहस जो है नहीं बनाई जानी चाहिए। कैम्ब्रिज दुनिया का एक प्रतिष्ठित संस्थान है। हम भी क्यों न को, कोशिश करें कि हम भी अपने विश्वविद्यालयों को कैम्ब्रिज की तरह, हार्वर्ड की तरह हम स्थापित करें ताकि हमारा भी नाम हो। हम तो बाहर से विश्वविद्यालय मंगा रहे हैं, लेकिन हमारे विश्वविद्यालयों को दूसरे मुल्क क्यों नहीं मंगा रहे हैं? क्यों नहीं वो अपने यहाँ कह रहे हैं कि आइए अब कैंपस खोलिए? तो एक बड़ा सवाल अपने इंस्टीट्यूशंस को लेकर है कि हम कहीं का अपने को नहीं छोड़ रहे हैं। हम प्रतिष्ठित लोग जो हैं, आप कहते हैं ना कि भारत एक की मर्यादा खत्म हो रही है, भारत की छवि खराब हो रही है। भाई भारत की छवि कौन खराब कर रहा है? आप अपने विश्वविद्यालयों को महान बनाइए। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय दुनिया भर में जाना जाता है, लेकिन जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की स्थिति कौन बिगाड़ रहा है? कौन वहां के स्तर को कमजोर कर रहा है? कौन वहां खुराफात रच रहा है? इन प्रश्नों को देखा जाना चाहिए। मुझे लगता है कि डेमोक्रेसी के सर्वाइवल के लिए आपस में सहिष्णुता का होना जरूरी है। हम अगर आपसे असहमत हैं, आप हमसे अगर असहमत हैं, तो हम शत्रु नहीं हैं, हम देशवासी हैं और हम अपनी बात रख रहे हैं, इसका सम्मान किया जाना चाहिए। तो आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।